हेलो एंड नमस्कार, आप देख रहे हैं kisan tak और मैं हूं आपके साथ हिमानी दीवान। और आज एक बार फिर मिलने आ गई हूं लता रामास्वामी जी से। और मिलने इसलिए आई हूं क्योंकि आप ही की डिमांड थी, आप ही की डिमांड थी कि एक सवाल लता जी से पूछा जाए कि आखिर उनकी डाइट क्या रहती है, उनकी जो millet diet है उसमें वो क्या-क्या खाती हैं। तो इस सवाल का जवाब सीधे लता जी से आज हम जानेंगे। और kisan tak पर एक बार फिर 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 बहुत स्वागत है लता जी आपका।
<laughs> शुक्रिया।
तो इतने सारे जो वीडियो इंटरव्यूज़ हमने किए हैं उनमें कई सारे सवाल आए, लता जी ने उनके जवाब भी दिए। एक बड़ा सवाल ये रहा, लोगों ने ये पूछा कि आखिर जो लता जी हैं जिन्होंने अपनी Diabetes ख़त्म कर दी millet diet से, वो क्या खाती हैं? मतलब आप अपने दिन की फिर डाइट बताइए कि कौन-कौन सी रेसिपी बनाती हैं, क्या खाती हैं, कैसे दिन शुरू करती हैं और millet उसमें कैसे इंक्लूड होते जाते हैं।
अ, हाँ, मैं तो जब मैंने शुरू किया तब मैं अ, तीनों टाइम ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर तीनों ही millet का ही लेती थी। अ, लेकिन अब मैं सिर्फ दिन में 2 बार खाती हूँ, तो अ, 2 मील होता है। बट जस्ट 3 बार जैसे लेती थी तो उसमें सुबह में सबसे पहले लेकिन एक अ, काढ़ा लेती हूँ। ऑर्डिनरी पत्तों का होता है वो जो हमारे आसपास होते हैं, जैसे नीम हुआ, बेल हुआ और अ, अ, जो मीठा नीम कहते हैं वो हुआ, मेथी हुआ, धनिया हुआ, इस तरह के बहुत सारे पत्ते होते हैं जो अ, हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं, तो वो लेती हूँ।
हम्म, हम्म,
और उसके बाद होता है अ, जैसे ब्रेकफास्ट, तो उससे पहले एक फ्रूट लेती हूँ, कोई एक फ्रूट लेती हूँ, फ्रूट सैलेड की तरह नहीं लेती, एक फ्रूट, ओके।
हम्म, हम्म।
उसके बाद ब्रेकफास्ट करती हूँ, तो ब्रेकफास्ट में अम, जैसे मुझे पसंद है, मुझे डोसा पसंद है, इडली पसंद है, इसके अलावा उपमा पसंद है, चीला पसंद है मुझे बहुत। अ, हाँ, सब कुछ millet का, जो भी आप सोच सकते हो, गेहूं के आटे की या चावल की, वो सब कुछ बन सकता है।
सब कुछ millets का बनाते हैं आप? ठीक है।
तो ये मेरा ब्रेकफास्ट हो जाता है। फिर उसके बाद लंच, लंच में प्रॉपर बैलेंस्ड मील लेती हूँ। बैलेंस्ड मील मतलब उसमें सैलेड भी होगा, उसमें एक सूखी सब्जी, एक कोई तरी वाली सब्जी, फिर कोई एक दाल, दाल किसी जो भी आ, उस दिन का दाल जो हम बना रहे हो घर में, वो एक दाल हो जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर आ, रोटी लेती हूँ, तो रोटी सिर्फ millet की रोटी।
अच्छा।
कभी millet की रोटी 2-4 दिन हो गए तो उसके बाद थोड़ा पराठा खाने का मन करता है, तो वो भी ठंड का दिन हो तो पराठा तो ज़रूर है।
हाँ, पराठा, और पराठा भी millet का।
हाँ, और उसमें भी स्टफ़ पराठा भी बना लेती हूँ मैं, उसमें गोभी का, you know, गाजर का, सब सब कुछ बना लेती हूँ।
अच्छा।
और इसके साथ ही एक गिलास भरकर छाछ ज़रूर लेती हूँ।
अच्छा। हम्म,
और अगर मैंने जनवरी के महीने में थोड़े दिन अवॉइड करती हूँ, फिर शुरू हो जाता है, ये होता है। और उसके बाद शाम को हल्का फुल्का कभी कुछ वैसा भी ले लेती हूँ, जैसे कभी कुछ मखाना ले लिया रोस्ट किया हुआ, कभी काले चने हो गए, कभी काबुली चना हो गया, इस तरह अ, या इवन चाट मुझे बहुत पसंद है तो मैं वो भी ले लेती हूँ।
हम्म, हम्म, तो चाट कैसे बनती है मैम?
शकरकंदी की हाँ, उस तरह की हाँ, उस तरह की अ, चाट बना लिया या फिर पापड़ी बन जाती है millet के आटे की।
अच्छा, शकरकंदी की चाट, ओके। हम्म। अच्छा।
अ, उससे पापड़ी बना के फिर पापड़ी चाट बन गई।
ओके।
अ, तो उसके साथ आप काबुली चना बॉईल करके डाल दीजिए, बहुत ही टेस्टी बन जाता है।
हाँ। अच्छा।
अ, इसके साथ-साथ फिर रात में मैं रे लेती हूँ डिनर के टाइम में अम, सूप लेती हूँ, मुझे बहुत पसंद है सूप।
अच्छा। हम्म।
और अगर अ, थोड़ा किसी दिन ज़्यादा भूख लग रहा हो तो उस समय मैं अ, खिचड़ी लेती हूँ।
हाँ, हाँ। अच्छा, वो भी millets की।
हाँ, millet की उसके साथ में मूँग दाल के साथ बनाती हूँ और साथ में उसमें कुछ वेजिटेबल्स भी डाल देती हूँ, उसका न्यूट्रिशन क्वोशंट बढ़ जाता है।
हम्म। हम्म। बढ़ जाता है।
तो इस तरह मैं लेती हूँ। अ, लेकिन रात में बाद में मैं उसके बाद कुछ नहीं लेती हूँ, कोई ये नहीं कि फ्रूट ले लिया या रात को दूध ले दूध तो बिल्कुल ही मैं नहीं लेती हूँ।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो मैम अ, एक सवाल ये है कि ये जो डाइट चल रही है, ऐसा तो नहीं लगता कि भूख लग रही है? क्योंकि अब जब लोग शुरू करेंगे तो क्रेविंग भी होगी और भूख भी लगेगी, उसका कोई उपाय?
हाँ, उसी के लिए मैंने बताया ना वो ब इवनिंग टाइम में छोटी भूख जो होती है, तो उसमें वो सब ले सकते हैं।
छोटी भूख, हाँ। ले सकते हैं।
मैंने मखाना वगैरह बताया अ, काबुली चना, काला चना, you know ये सब कुछ भी आप ले सकते हैं।
हाँ। मतलब इसमें दिन भर में अगर आप ये डाइट ले रहे हैं तो भूख नहीं लगेगी, आप फील फील करेंगे।
नहीं, नहीं। हाँ, आप एक्चुअली फुल फ़ील करेंगे। जैसे अगर आपने अ, 2 ढाई बजे खा लिया, तो आपको 7 बजे से पहले भूख नहीं लगती है, नहीं लगती है।
हम्म। नहीं लगेगी भूख। तो लता जी का ये जो पूरा डाइट रूटीन है ये अब आपको पता चल गया होगा, और जो कि लता जी का भी मिशन है, उद्देश्य है, वो इसके लिए जागरूकता फैला रही हैं। हमारा भी यही है कि millet ईयर चल रहा है, आप millet खाएं, और लता जी की जो ये इंस्पायरिंग डाइट है, अगर इससे आपको मदद मिले तो आप इसे प्लीज़ शुरू करें। बहुत आसान लगा मुझे तो सुनने में, मैं भी ट्राई करूँगी। आप देखते रहिए kisan tak.